नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है न्यूज़ क्लिक में। आज हम चर्चा कर रहे हैं दिल्ली में बढ़ते हुए प्रदूषण पर। दिल्ली में बढ़ते हुए प्रदूषण का मुख्य कारण बताया जा रहा है पराली का जलना, जो पंजाब और haryana के आसपास के इलाकों में जल रही है, ऐसा अरविंद kejriwal हमारे मुख्यमंत्री ने भी कहा। और ये जो कारण है वो किस हद तक सही है और पराली का जलना किस किस हद तक जिम्मेदार है दिल्ली के प्रदूषण के लिए, इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं विकास रावल जी के साथ। विकास, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका शुक्रिया। ये इस मामलों के इस मामले पे विशेषज्ञ हैं, JNU के प्रोफेसर हैं। तो मैं आपसे सबसे पहला सवाल यही पूछना चाहूंगी कि किस हद तक जिम्मेदार है पराली का कटना?
देखिए, मेरी समझ में ये जो दिल्ली में पोल्यूशन की जो आपात स्थिति है उसके लिए पराली को जलाना को जिम्मेदार ठहराना बिल्कुल गलत है। इस ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, इसके दो तीन कारण मैं बताना चाहूँगा। पहली बात तो ये है कि दिल्ली के नज़दीक के जो इलाके हैं, दिल्ली से सटा हुआ haryana है, उसमें सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दिल्ली से जो है haryana लगता है और एक तरफ यूपी लगता है। इन सारे इलाकों में अभी तक धान की कटाई भी नहीं हुई है। कहीं थोड़ी शुरू हुई है, कहीं पर अभी नहीं हुई है, लेकिन धान की कटाई अभी पूरी नहीं हुई है। और पराली जलाना जो है, पराली को अगर जलाया भी जाता है तो वो पूरा धान जब कट जाता है उसके बाद जलाया जाता है। ऐसा नहीं है कि मैंने अपने धान की कटाई की तो वहाँ पर मैं आग लगा दूंगा, क्योंकि आसपास अगर धान खड़ा हुआ है तो वो सारा जलने का खतरा होता है। तो पराली की को जो जलाने की जो स्थिति है, जो जलाने का काम है, वो अगर होता भी है तो वो अं-, अंत में जा कर के होता है। और haryana के सारे इलाकों में वो अभी तक कटा भी नहीं है या कट रहा है, तो इसलिए जो है वहाँ पर अभी पराली जलाना हुआ ही नहीं है। पंजाब के कुछ इलाकों में पराली जलाने का काम शायद अभी हुआ है, लेकिन दूसरी बात यह है कि ऐसा कहना कि जब पंजाब में या haryana में पराली जलाई जाती है वो सारा धुआं उठ कर के सीधा दिल्ली में आ जाता है, इसका कोई लॉजिक समझ में नहीं आता है। क्योंकि अगर पराली जलाई जा रही है पंजाब में तो जितनी आपात आपात स्थिति दिल्ली में पैदा होती है उससे कहीं ज़्यादा आपात स्थिति पंजाब में पैदा होनी चाहिए, क्योंकि सारा धुआं जो है फिर वो पंजाब में होगा पहले। तो वो पंजाब से लेकर के पूरे haryana में इससे कहीं ज़्यादा आपात स्थिति देखने को मिलती अगर पराली जलाना इसका मुख्य कारण रहा होता। तीसरी बात, पिछले अगर एक हफ्ते का आप जो है आ, आ, मेट जो मौसम विभाग का जो सैटेलाइट्स और उन सब का डेटा देखते हैं तो आप देखेंगे कि पिछले एक हफ्ते में कल तक, कल से पहले तक इस पूरे इलाके की जो हवा की स्थिति है, एक तो हवा बहुत कम थी, हवा का चल, हवा की जो गति है वो दो से तीन माइल पर आवर की स्पीड थी। उतनी स्पीड की हवा में इतना सारा धुआं कैरी करके 200 किलोमीटर दूर तक जो है पार्टिकुलेट मैटर आ सकता है, ये बात जमती नहीं है। दूसरा, उस हवा की डायरेक्शन जो है वो भी कोई ऐसा नहीं है कि वो सारी हवा दिल्ली की तरफ बह रही थी। इनफैक्ट दिल्ली से बाहर की तरफ हवा बहने की जो है डायरेक्शन देखने को मिलती है। सिर्फ कल से ऐसा है कि ये हवा एक्चुअली बहना कुछ शुरू हुई है और दिल्ली से आ रही है। इनफैक्ट अगर ये हवा बहती है तो मोस्ट प्रोबेबली जितने पोल्यूटेंट्स हैं वो दिल्ली से बाहर भी जाएंगे अगर वो हवा बहती है तो। तो ये कहना कि हवा के साथ में वो सारे पोल्यूटेंट्स पंजाब से उठ करके दिल्ली में आ गए, उसका कोई भी लॉजिक समझ में नहीं आता है।
तो आखिर फिर किस चीज़ की वजह से जो है प्रदूषण हो रहा है इतना ज़्यादा दिल्ली में? दिवाली के बाद से हम हमेशा देख रहे हैं।
मुझे लगता है कि हम अपने घर की तरफ नहीं झांक रहे हैं, हम दूसरों के ऊपर जो है ब्लेम कर रहे हैं। दिवाली पर इतने पटाखे दिल्ली में, एक obscene amount of fire crackers are burst, हर साल ये होता है दिल्ली में, और सिर्फ दिल्ली में नहीं, बड़े शहर, बाकी शहरों में भी, चंडीगढ़ हो, चाहे रोहतक हो, चाहे करनाल हो, चाहे पानीपत हो, इन सब शहरों में बहुत ज़्यादा तादाद में, बहुत ज़्यादा जो है क्वांटिटी में पटाखे बजाए जाते हैं। तो इस पर दिल्ली में भी हुआ, हर साल होता है। और उन पटाखों का जो धुआं है वो एक बार ऊपर जाता है और फिर वो भारी होने के कारण से वो एक दो दिन में वापस बैठता है। इस साल क्योंकि हवा नहीं चल रही है इसलिए वो धुआं यहीं पर है और बरसात नहीं हुई है। कुछ सालों में कभी-कभी होता है कि थोड़ी बरसात हो जाती है जिसके कारण से वो बैठ जाता है। इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसलिए आपको ये समस्या यहाँ पर झेलनी पड़ रही है। तो मुझे लगता है कि हम अपने गिरेबां में ना झांक करके दूसरों के ऊपर जो है लांछन लगाना छोड़ें, इसके बजाय ये सवाल उठाएं कि दिल्ली में ये जो दिवाली पर इतने ज़्यादा पोल्यूटिंग फायर क्रैकर्स को बस्ट किया जाता है, उसको रोकने के लिए सरकार क्या कर रही है।
जी, और सबसे बड़ी बात आपने जैसे बोली कि हम दूसरों को इसके लिए ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं, तो पंजाब में तीन हज़ार किसानों पर आज जुर्माना लगाया गया है और क्योंकि वो पराली जला रहे थे, तो ये किस हद तक सही है और किसान आखिर जलाते क्यों हैं पराली?
देखिए, किसान पराली जलाते हैं। आ, मेरी आ, समझ में जैसा मैंने कहा कि अभी तक ये इस साल बहुत ज़्यादा तादाद में नहीं हुआ है, लेकिन हर साल होता है, इस साल भी शायद होगा। आ, सरकार उसको आ, जो है रोकने की बात करती रही है, पर रोकने के लिए ज़्यादा कुछ सरकार ने किया नहीं है। आ, पराली किसान क्यों जलाते हैं? किसान इस इलाके में धान की जो पराली है उसका कुछ उपयोग नहीं होता है। उसका उपयोग हो सकता है एज बायोमास, उसका उपयोग हो सकता है ब्रिक मेकिंग में, उसका उपयोग हो सकता है ईंधन की तरह से, और उस पूरे बायोमास को इस तरह से जला देना जो है एक्चुअली गलत है। आ, किसान क्यों जलाता है? लेकिन किसान इसलिए जलाता है, उसके दो कारण हैं। पहली बात तो उस पराली को काटने का जो खर्चा है वो इतना ज़्यादा है कि जो किसान आज जो अर्थव्यवस्था की जो स्थिति है, खासकर जो कृषि संकट की स्थिति है, उसमें किसान वो अफोर्ड नहीं कर सकता है कि उसके ऊपर वो अलग से खर्चा करे उस चीज़ को निकालने के लिए जिसका उसको इमीडिएटली उसका कोई उपयोग नहीं है। असल में तो किसान उस बायोमास को अपनी ज़मीन में अगर डालेगा तो वो ज़मीन की उर्वरकता को बढ़ाने के लिए भी काम आ सकता है। लेकिन किसान वो क्यों नहीं करता है? क्योंकि किसान को अभी जो इस समय घाटा हो रहा है, इस समय जो प्रॉफिट की कमी है, उसको निपटना मेरी अभी की ज़रूरत है। मेरा इसमें पराली खेत में डालने से अगले पाँच साल में मेरी ज़मीन की उर्वरता बढ़ेगी, ये सोचने की स्थिति में तो किसान है ही नहीं। क्योंकि किसान जो अर्थव्यवस्था, जो आर्थिक, जो कृषि के संकट से गुजर रहा है, उसको अभी इस समय जो है कैसे मेरे को कुछ पैसा मिले, कैसे मैं कुछ पैसा बचा पाऊँ, ये उसकी सोचने की ज़रूरत रहती है। तो इसलिए किसान जो है पराली को जला देना सबसे आसान तरीका समझता है। तो क्यों ऐसा, क्या ऐसा होना चाहिए? नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा कैसे रुक सकता है? ऐसा रुक इससे सकता है कि अगर सरकार कम से कम पराली को मैनेजमेंट के जो आ, आ, मशीनें हैं उसके लिए कुछ सब्सिडी दे, और इसके साथ में एक जो बड़ी समस्या है कृषि संकट की, उसकी तरफ कुछ ध्यान दे, जिससे किसान इतनी बदहाल स्थिति में न हो कि उसको कहीं ना कहीं जैसे तैसे जो है अपनी जेब काट करके पैसा बचाना है, इसलिए वो इस तरह के खर्चे नहीं कर पाता है। जबकि किसान के खुद के हित में है कि वो इस पराली को बचाए, इसको अपनी ज़मीन में डाले, उससे अपनी ज़मीन की उर्वरता बढ़ाने के लिए उसको कंपोस्टिंग करके उसको यूज़ करे। पर लेकिन किसान ऐसा नहीं कर पा रहा है, इसकी तरफ हमें ध्यान देने की ज़रूरत है।
जी। और मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal ने एक और भी बात बोली कि दिल्ली का अपना प्रदूषण जो है वो उतना नहीं है, ब्लेम करते हुए फार्मर्स पे, और उसी के चलते फार्मर्स पर एक बहुत भारी जुर्माना भी लगाया जा रहा है। तो वो किस हद तक ये सारे मेजर्स सही हैं और क्या इनसे सच में प्रदूषण कंट्रोल में आएगा?
नहीं नहीं, मुझे लगता है बहुत गलत है। इनफैक्ट आज मैं रेडियो पर सुन रहा था, वो बोल रहे थे कि किसान पराली जला रहे हैं, उसके कारण से प्रदूषण हो रहा है और हमें ऑड इवन करना पड़ रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
ये बिल्कुल गलत है। हम यहाँ पर पटाखे जला रहे हैं इसलिए ये स्थिति है और इसलिए आपको ऑड इवन करना पड़ रहा है। और ऑड इवन सिर्फ कर देना काफ़ी नहीं है, पर सवाल ये है कि ये ब्लेम किसी दूसरे के ऊपर डालना, इससे कोई हल निकलने वाला नहीं है। हमें ये सवाल खुद से पूछना होगा और ये सवाल सिर्फ दिल्ली और किसानों के का जो है द्वंद्व नहीं है। इसमें दिल्ली में ही और शहरों में ही जो क्लास इनइक्वालिटी है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। दिल्ली में जो अमीर लोग रहते हैं, जो संपन्न परिवार हैं, वो बहुत ज़्यादा तादाद में पटाखे बजाते हैं। गरीब मजदूर जो दिल्ली में रहता है वो भी पटाखे नहीं बजाता है, उसके पास पटाखे बजाने के लिए पैसे नहीं है।
हम्म।
पर लेकिन जो संपन्न परिवार हैं वो बहुत ज़्यादा पटाखे बजाते हैं और उनके पटाखे बजाने पर कोई रोक नहीं है और वो कहीं ना कहीं इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। और ये हवा जो है ये हमारा एक प्राकृतिक संपदा है जिस पर हमारा जो है सबका हक है। उसको कुछ परिवार जिनके पास पैसा है उड़ाने के लिए वो उसको ख़राब करते हैं और उसके बाद आप एयर प्योरीफायर्स लगाते हैं, मास्क पहनते हैं और इस तरह के प्राइवेट सॉल्यूशन जिसके लिए आप अपनी जेब से पैसा खर्च करके आप जो करते हैं, अपनी एक साफ़ हवा लेने के लिए आपको इस तरह के जो है सॉल्यूशन ढूंढने पड़ रहे हैं।
हम्म।
ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि जो हवा, पानी, जो प्राकृतिक संसाधन है जो सबके प्रयोग के लिए है, उनको कुछ लोग अपने ऐशो आराम के लिए, अपने ऐश के लिए जो है एक रात के मज़े के लिए इतना बर्बाद कर देते हैं कि उसके बाद लोगों को जो है वो मास्क पहन पहन करके घूमना पड़ता है।
हम्म।
तो ये स्थिति काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है।
तो इसके लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस कैसे होंगे कि पटाखे तो अब बच चुके हैं, दिवाली भी निकल गई है और ये जो प्रदूषण का जो आपात है ये बढ़ता ही जा रहा है।
देखिए, कुछ तो अभी शॉर्ट टर्म इमीडिएट कुछ करने की ज़रूरत है। पिछले साल मुझे याद है पानी का छिड़काव किया जा रहा था, तो पानी का छिड़काव अगर थोड़ा ज़्यादा किया जा सकता है तो उससे शायद थोड़ी राहत मिले। तो कुछ तो अभी इमीडिएटली राहत देने के लिए क्या किया जा सकता है ये सोचने की ज़रूरत है। पर ये स्थिति हर साल आती है, हमें इसका लॉन्ग टर्म सोल्यूशन देखना पड़ेगा कि हमें ये पटाखों पर पाबंदी लगानी है कि हम पटाखे नहीं बजेंगे, उसके लिए दिवाली पर पटाखों पर कैसे पाबंदी लगा सकते हैं इसके बारे में सरकार को सोचना पड़ेगा।
हम्म।
इसके अलावा कोई और दूसरी बात नहीं है।
तो आज हमने चर्चा की कि क्या सच में पराली जलना एक मुख्य कारण है दिल्ली के प्रदूषण के लिए, और जैसा कि हमने समझा कि ये एक मुख्य कारण नहीं है। दिल्ली वासियों को और बाकी के भी जो दूसरे लोग हैं उन्हें देखना पड़ेगा कि किस हद तक उन्होंने पटाखे चलाए हैं और वो किस तरह से उसने कंट्रीब्यूट किया है प्रदूषण के आपात के लिए। तो ये सारी बातें हमें समझाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए आपका शुक्रिया।